Salman Khan की फिल्म Tiger three Diwali के दिन आ रही है और फैंस इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। आपको बता दें, टाइगर बनने के लिए सलमान खान ने बहुत ही मोटी फीस वसूली है। आमतौर पर Bollywood की दूसरी फिल्मों के लिए वो सत्तर से अस्सी करोड़ लिया करते थे, लेकिन टाइगर बनने के लिए उन्होंने अपनी फीस बहुत ज्यादा बढ़ा दी है। वैसे तो सलमान खान को बिग बॉस के घर में भी बहुत अच्छी फीस मिलती है, लेकिन ये फिल्म जो है ये सलमान खान के करियर की सबसे बड़ी फिल्म है और कह सकते हैं कि सबसे ज्यादा फीस भी उनको इस फिल्म में मिली है। वहीं सलमान खान के मुकाबले Katrina Kaif या फिर फिल्म में जो लीड विलेन का रोल कर रहे हैं इमरान हाशमी, उनको काफी कम फीस मिली है। तो चलिए आपको एक बार बताते हैं कि सलमान ने टाइगर बनने के लिए कितनी फीस ली और फिल्म के बाकी कलाकारों को कितनी फीस मिली है। जी हाँ, सलमान खान के बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने टाइगर बनने के लिए सौ करोड़ की फीस ली है। सौ करोड़ इससे पहले उन्होंने किसी और फिल्म के लिए चार्ज नहीं किए, लेकिन टाइगर बनने के लिए उन्होंने पूरे सौ करोड़ लिए हैं। आमतौर पर Bollywood में देखा जाए तो शाहरुख खान, अक्षय कुमार और सलमान खान ऐसे एक्टर हैं जो अपनी एक फिल्म के बदले सौ करोड़ रुपए चार्ज करते हैं और सलमान खान, शाहरुख खान और अक्षय कुमार फिलहाल Bollywood में सबसे महंगे एक्टर हैं। वहीं साउथ में भी कई सारे ऐसे एक्टर हैं जैसे प्रभास हो, अल्लू अर्जुन हो या फिर थलपति विजय हो, ये तमाम स्टार्स भी सौ करोड़ तक की फीस वसूलते हैं। चलिए अब आपको बताते हैं कि Katrina Kaif ने इस फिल्म में कितनी फीस ली। तो कटरीना के बारे में कहा जा रहा है कि उन्हें इस फिल्म में पंद्रह से बीस करोड़ की फीस उन्होंने ली है। उनकी जो फीस होती है आमतौर पे इतनी ही होती है कि वो एक फिल्म के लिए पंद्रह से बीस करोड़ चार्ज करती हैं और Katrina Kaif ने इस फिल्म में इतना ही चार्ज किया है। वहीं इमरान हाशमी इस फिल्म में विलेन बने हैं, वो एक खूंखार आतंकवादी हैं और उन्होंने इस फिल्म में सलमान खान को जो है कह सकते हैं नाको चने चबवा दिए हैं। उनको जो है दोनों विलेन के बीच और जो हीरो है टाइगर, उनके बीच काफी आपको फाइट सीन्स देखने को मिलेंगे और इमरान हाशमी का रोल भी इस फिल्म में बिल्कुल डिफरेंट है और ऐसे में इमरान हाशमी ने इस फिल्म के लिए चार्ज किए हैं सात से आठ करोड़। टाइगर की जो पिछली दो सीरीज थी उसमें टाइगर के बॉस हुआ करते थे गिरीश कर्नाड, जो कि रॉ के चीफ थे, लेकिन इस बार जो है टाइगर की बॉस होंगी रेवती और रेवती जिन्होंने सलमान खान के साथ फिल्म लव में काम किया था। दोनों ही फिल्मी पर्दे पर रोमांस कर चुके हैं नब्बे के दशक में और लव फिल्म जो है हिट भी हुई थी और इसी फिल्म से रेवती को Bollywood में पहचान मिली थी। उसके बाद से रेवती साउथ की फिल्मों में काम करने लगी, लेकिन अब भी वो Bollywood की कुछ फिल्मों में काम करती हैं। उन्होंने सलमान खान के साथ बहुत लंबे समय बाद कमबैक किया है और इस फिल्म में काम करने के लिए रेवती को मिले हैं पैंतीस लाख रुपए।
रिद्धि डोगरा, जिन्होंने हाल ही में शाहरुख खान के साथ फिल्म जवान में काम किया, फिल्म में वो उनकी मां के किरदार में होती हैं, लेकिन इस फिल्म में भी रिद्धि डोगरा काम कर रही हैं और रिद्धि डोगरा के बारे में कहा जा रहा है कि उन्हें इस फिल्म के लिए मिले हैं तीस लाख रुपए। विशाल जेठवा भी इस फिल्म का हिस्सा है। Tiger थ्री में उन्होंने भी काम किया है। इससे पहले विशाल जेठवा किसी का भाई किसी का जान में सलमान खान के साथ काम कर चुके हैं और Tiger थ्री में काम करने के लिए विशाल जेठवा ने चार्ज किए हैं बीस लाख रुपए। आपको बता दें कि सलमान खान की फिल्म Tiger थ्री को बनाने में तीन सौ करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। इस फिल्म को यशराज फिल्म्स ने बनाया है और आदित्य चोपड़ा इसके प्रोड्यूसर हैं। वहीं इस फिल्म के डायरेक्टर हैं मनीष शर्मा। इससे पहले जो पिछली टाइगर जिंदा आई थी उस फिल्म के डायरेक्टर थे अली अब्बास जफर और एक था टाइगर जो कि साल दो हज़ार बारह में आई थी उस फिल्म का डायरेक्शन किया था कबीर खान ने। तो तीनों ही फिल्मों के अलग-अलग डायरेक्टर हैं और माना जा रहा है कि Tiger थ्री भी उतनी ही दिलचस्प होगी जितनी एक था टाइगर या फिर टाइगर जिंदा है थी और दोनों ही फिल्में सुपरहिट हुई थी और Tiger थ्री से भी वही उम्मीद है। आपको ये बता दें, कहा जा रहा है कि Tiger थ्री की ओपनिंग करीब पचास करोड़ तक की इंडिया में हो सकती है। वर्ल्ड वाइड अगर माना जाए तो Tiger थ्री सौ करोड़ तक का बिजनेस कर सकती है अपने पहले दिन। इस फिल्म को माना जा रहा है कि ये फिल्म पाँच सौ से छह सौ करोड़ तक का कारोबार कर सकती है इंडियन बॉक्स ऑफिस पर और वर्ल्ड वाइड इसका आंकड़ा वन थाउजेंड तक पहुंच सकता है, क्योंकि इन दिनों जो है Bollywood में देखा जा रहा है कि फिल्मों को लेकर बड़े स्टार्स की जब फिल्में आती हैं तो उनको देखने के लिए दर्शक भारी संख्या में सिनेमाघर में जा रहे हैं। Tiger थ्री को लेकर भी बहुत अच्छा बज़ बना हुआ है और माना जा रहा है कि इस फिल्म को भी दर्शकों का प्यार जो है गदर टू, जवान और पठान की तरह ही मिलेगा। और माना जा रहा है कि Tiger थ्री के जरिए सलमान खान एक बार फिर से दमदार वापसी करेंगे।